जैस्री करश्ण मित्रो, मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 21 जुन 2022 मंगलवार के दिन काम तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टिवा भगवान हनुमान जी के करपा से आज 12 में से 8 राशीयों को कारी छेतर में विशेश उपलब्दी मिलेगी इन 8 राशी वालों में आज है वरशब, मित्वन, कर्क, सिम्ह, कन्या, तुला, मकर और मीन राशी वाली लोग वही अन्य राशीयों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्टरो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ये दिन नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य बबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास महुचे आप नित्य का राशी फल नहीं नहीं ग्यान मरदक जान कारिया हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज आशाड मास कृष्ण पक्ष के अस्ट में तिथी है मंगलबार का दिन है आज दिन की सुर्वात उत्रा भादरपज नक्षत्र से होगी और मीन राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदे प्रातह काल पांच बच के 23 मिनिट पर होगा और सुर्यास्त साम के 7 बच के 21 मिनिट पर होगा आज राहुकाल अपरानकाल तीन बच के बावन मिनिट से आरंब हो करके सायंकाल पाँच बच के से तिस मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें इस समय अधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें आज दिसा सुल लहेगा उत्तर दिसा में तो आज के दिन आप उत्तर दिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक व नया कार्य आरंब नहीं करें उत्तर दिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतिया वश्यक हो तो अपने इस्ट देवता की सरद्धा पुर्वक पूजा अरादना करके या इस्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक सदिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरवस्रेष्ट अतिस्रेष्ट मुहुर्त अभी जीत मुहुर्त आरंब होगा प्राता हकाल ग्यारह बच के चोपन मिनट से आरंब हो करके दोपहर बारह बच के पचास मिनट तक सरवस्रेष्ट वर शुब मुहुर्त रहेगा इस महुर्ट में आप कोई भी शूब मांगलिक वा नया कारिय आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस स्रेष्ट महुर्ट में आप कर सकते हैं तो आप जानी अपनी जन्म राशी के नुसार आज आपके भागे के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के नुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे के दिन आपका शूब रहे और कारे छेतर में भी आपको सफलता मिले तो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों के नुसार, आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज स्वास्थ आपका बहतर रहेगा, पारिवारिक जीवन भी खुशाल रहेगा, आपकी आई में व्रद्धी संभावी थे, आपके पास नए अधीग रहन होंगे, जो आपको सामाजिक इस्तिति में आज आर्थिक लापदी आपको मिलेगा, कोई बड़ी उपलब्दी आपको मिल सकेगी, आज आपको भाग्य का साथ 80% प्रतिसत प्राप्तों होगा, आज आपका भाग्यशाली अंकनों है, शुबरंग आपका सफेद रंग है, सफेद रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अ आल धोजा हनवान जी के मंदिर के सिखर पर लगावें, ओम पवन पुत्राइनमा इस महा मंतर का जाप करें, ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, अगले राशी है व्रशब, व्रशब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, कि का पर इस्थान अंतर होना संभावित रहेगा, कारी छेतर में सहीयोगियों के साथ काम करते समय, विशे सावधानी बरतने की अवशकता रहेगी, आर्थिक पक्ष आज आपका बहतर रहेगा, आज आपको भाग्य का साथ 81 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्य शा पर इस प्रकार से हिन, प्राताहकाल इस्नान करने के पश्चाथ, भगवान हनुमान जी को बेशन के लड़ूं का भूगर पित करें, लाल पुष्प चड़ा करके शुद्ध गी का दिया जलावी, ओम हम हनुमतिये नमाह, इस महा मंतर का जाप करें, ऐसा करने से कारे में आ पूरा उपियोग कर लेते हैं, तो आपका व्यावसाइक जीवन आपको भविश्य में काफी लाबू प्रदान कर सकेगा, आज हेल्दी विकल्पों को चुनने से आपका स्वास्त बहतर रहेगा, आज आर्थिक पक्षा आपका काफी मजबूत रहेगा, आज आपको भाग् करग्दास है, शुबरंग आपका आस्मानी रंग है, आस्मानी रंग का प्रियोकारि छेतर में हाज, अदिख सदिक आपको विशिश लाब की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कारे में विशे सफलता पाने के लिए, आपका विशेुस उपा इस प्रकार से हैं, प्रातहक करकर आशिवालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा पारिवरिक जीवन में भाई बानों से विवात के कारण अईस्थिरता थोड़ी हो सकती है प्रेम संबंद आपके यथावत रहेंगे दामपत्ती जीवन सुख में रहेगा समर्पित परिश्रम से दिया आप वरिष्टों को संतुस्त करते हैं तो आपको आर्थिक लाव मिल सकेगा खान पान पर आज विशेश ध्यान दे इससे आपका स्वास्थ बहतर रहेगा आज आपको भाग्यकासां 95 प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका भाग्यशाली अंकसाथ है शुख रंग आपका नीला रंग है नीले रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशे सुपाई इस प्रकार से हिन प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात भगवान हनमान जी के सामने सुद्धगी का आटे का चार मुखी दिपक जलावें और बूंदी के लड़ूं का भोगर पित करके लाल पुषप चड़ावें उन केसरी नंदनाई नमा इस महा मंतर का जाब करें इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है सिम्वर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आत्म विश्वास आपका चरम पर रहेगा राजनीतिक या सामाजी कारियों से जुड़े लोग कई बेठक आदी में भाग ले पाएंगे सफलता मिलेगी आपको मान सम्मान मिलेगा कुछ नई जिम्मेदारियां आज आपको मिल सकेगी और आप जटिल समस्याओं का समाधान प्राप्त कर लेंगे परिवार के छोटे सदस्यापकी मदद के लिए आगे रहेंगे आर्थिक पक्षय आपका बहतर रहेगा आज आपको भाग्यकासांत असी प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है शुबरंग आपका बेंगनी रंग है बेंगनी रंग का प्रियोग कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हिन प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चाद भगवान हनुमान जी के समक्ष सुद्ध गीं का दिया जला करके पंचमेवा का निवेद्य अर्पित करें लाल वस्तर लाल पुष्प अर्पित करें श्री राम दूताई नमा इस महा मंतर का जाप करें इसा करने से कारे में आपको स्वस्त रहेंगे अतह आप भविष्च में पूर्ण सफलता प्राप्त कर पाएंगे यदि कोई कानूनी आपका लंबित है मामला आपका लंबित है तो अदालती मामलों में सफलता के प्रबल्योग बनेंगे व्यापारी वर्ग ग्रहकों से पेसेव को लेकर वाद प्रता के साथ करें आपको आर्थिक लाब अवश्य मिलेगा आज आपको भग्य का साथ 80% प्राप्त होगा आज आपका भग्य साली अंक चार है शुबरंग आपका लाल रंग है लाल रंग का प्रयोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश प्राप्ति होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश हुपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इसनान करने के पश्चाथ भगवान हनमान जी की सिंदूर के द्वारा गंद पुष्प अक्षत से पूजन करें लाल पुष्प अर्पित करें इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है तुला तुला राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा व्यावसाइक संदर्ब में नए व्यापार संबंदों और सोदों को अंतिरूप देने के लिए आज का दिन बहत अच्छा है कारी संबंदी यात्रा के योग बन सकते हैं जो आपको सकारात्मक परिणाम देंगे आज परिवारिक जीवन आपका काफी अच्छा रहेगा आप में से कुछ लोग महतुपुर्ण व्यक्तियों से संपर्क इस्थापित कर पाएंगे और मान प्रतिष्ठा प्राप्त कर पाएंगे आज आपको भाग्य का सांथ 75% होगा आज आपका भाग्य शाली अंक नो है शुब्रंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रियोक कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ति होगी तो आज के दिन कारी में एसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है व्रश्चिक व्रश्चिक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा व्यावसाइक छेतर में आज बहुती अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे प्रभावसाली लोगों से संपर्क ला आज आपको भाग्यका सांथ 95 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्यशाली अंक दो है शुबरंग आपका पीला रंग है पीले रंग का प्रियो कारी छेतर में अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशिश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में वि अगली राशी है धनू आज आपको भाग्यकासान 85 प्रतिसत प्राप्तों होगा आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है शुबरंग आपका केसरिया रंग है केसरिया रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारे में विशे सफलता पाने के लिए, आपका विशे सुपा इस प्रकार से हैं, प्रातहकाल इसनान करने के प्रश्चात, भगवान हनुमान जी के समक्ष, सुद्धगी का आटे का चार मुखी दिया जलावें, पंचमेवा, रितूफल, अरपित करें, ओम, अंजनी, सुताई, नमा, इस महा मंतर का जाप करें, ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, अगले राशी है मकर, मकर राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, व्यावसाइक संदर्में में व्यापार संबंदों और सोदों में तरक्की करने के लिए अनुकुल समय रहेगा, कारी संबंदी यात्राएं, सही योग, आने वाले महिनों में सकारात्मक परिणाम आपको देंगे, नोकरी पेशा लोगों के आई में व्रद्दी के योग बनेंगे, व्यापारियों को लाब होगा, आप में से कुछ लोग प्रभावसाली व्यक्तियों से संब बंद स्थापित कर पाएंगे, आज दामपत्ति जीवन आपका बहतर रहेगा, आज आपको भाग्यका सांथ पिच्योतर प्रतिस्था प्राप्त होगा, आज आपका भाग्य साली अंकछे है, शुवरंग आपका आसमानी रंग है, आसमानी रंग का प्रियो कारी छेतर में अज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से ही प्रातहकाल इसनान करने के पस्चाद भगवान हनमान जी को मिठाई का भोगर पित करके लाल आपको मिलेगा इसके कारण आप किसी निशकर्ष पर कम पहुँच पाएंगे यह इस्तिती आपको मांसी कुलजन और तनाव में डाल सकती है मन को एकागर आज अवश्य रखें वरतमान परिस्तितियों के बज़े से द्यावसाइक गतिविदिया थोड़ी सी कमज़ोर होग आज आपका भाग गिशाली अंक दो हैं शुबरंग आपका लाल रंग हैं लाल रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशिश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशिश सफलता पाने के लिए आपका विशिश पीपल के पांच पत्टों पर स्री राम का नाम लिखकर के हनुमान जी को अरपित करें, रितू फल का भोग अरपित करें, स्री राम दूताइनमा इस महा मंत्र का जाप करें, इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, अगले राशी है मीन, मीन राशी वालों के पनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आप में से कुछ लोगों के लिए आज का दिन विवादास्पद हो सकता है, आज आपको अपने वरिष्टों की उपेक्षा का सामना भी करना पड़ सकता है, आपके सहयोगी आपकी कमजोरियों को भुनाने की या काम बिगाड करने की कोशिस कर सकते हैं, आज सत्रों से सतर करें, विसे आर्थिक लाब आज आपको अवश्य मिलेगा, कारोबारियों को बड़े निवेस से बचने की आज आवश्यकता रहेगी, आज आपको भाग्य का सांत 90 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्य शाली अंक 5 शुबरंग आपका पीला रंग है, पीले रंग का प्रयोग कारे छेतर में आज अधिक सदिकाप करेंगे, तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कारे में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं, प्राता हकाल में आपको अच्छी सफलता मिलेगी तो मित्रों आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस्त्रीकरश्ण मित्रों फिर मिलेंगे